आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, हमने अपने पिछले वीडियो में एक कविता पढ़ी थी जिसका शीर्षक था बनारस, और यह कविता कक्षा बारह की पुस्तक अंतरा से ली गई है और इस कविता को कवि केदारनाथ जी के द्वारा लिखा गया है। अभी तक हमने इस कविता के दो भाग पढ़ लिए और यह इस कविता का तीसरा भाग है। इस कविता के पहले भाग में हमने बनारस कविता का प्रसंग और कवि केदारनाथ सिंह के जीवन परिचय के बारे में जाना था। तो यह इस पूरी कविता में केदारनाथ सिंह जी ने बनारस शहर की खूबसूरती, वहाँ की स्थिरता और वहाँ वहाँ के और भी गुणों के बारे में हमें बताया है। चलिए अब हम इस कविता को पढ़ते हैं। जो है वह खड़ा है बिना किसी स्तंभ के, जो नहीं है उसे थामे है राख और रोशनी के ऊँचे ऊँचे स्तंभ, आग के स्तंभ और पानी के स्तंभ। कवि कहते हैं कि बनारस में जो लोग हैं वह आत्मनिर्भर हैं और सब अपने बल पर अपने पैरों पर खड़े हुए हैं, बिना किसी स्तंभ के, मतलब बिना किसी सहारे के वो अपने बल पर अपने पैरों पर खड़े हुए हैं अपने आत्मसम्मान के साथ। जो नहीं है उसे थामे हुए और जो इस दुनिया में नहीं है बनारस शहर उन्हें भी राख, रोशनी और धुएँ के और खुशबू के साथ साथ खुशबू के माध्यम से उन लोगों को भी सहारा दिए हुए हैं। आगे कवि कहते हैं कि बनारस में सबको सहारा मिलता है और सभी एक दूसरे की सहायता करते हैं। इसी अलक्ष्य सूर्य को देता हुआ अर्घ्य शताब्दियों से इसी तरह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़ा है यह शहर, अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर। अलक्ष्य सूर्य मतलब जिसका कोई लक्ष्य नहीं है। कवि कहते हैं कि अंतिम अंतिम पंक्ति में कवि कहते हैं कि गंगा किनारे घाट पर ऐसे बहुत सारे साधु हैं, देता हुआ अर्घ शताब्दियों से इसी तरह, जो बहुत शताब्दियों से सूर्य को इसी प्रकार एक पैर पर खड़े होकर अर्घ्य देते हैं। वो पूरी तरह से ईश्वर की तपस्या में लीन है। वह गंगा के जल में अपनी एक टांग पर खड़े हुए हैं ये और यह शहर अपनी दूसरी टांग से बिल्कुल बेखबर है। अर्थात कवि कहते हैं कि जो गंगा किनारे घाट पर ऐसे बहुत सारे साधु हैं जो एक पैर पर खड़े होकर अपने सूर्य को अर्घ देते हैं और वो पूरी तरह से ईश्वर की तपस्या में लीन है, उन्हें अपने दूसरे पैर का भी होश नहीं, अर्थात वो सांसारिक मोहमाया को त्याग चुके हैं। तो इस कवि पूरी कविता में कवि ने हमें बनारस शहर के बारे में बताया कि किस प्रकार से बनारस में जब ऋतु परिवर्तन होता है तो वहाँ पर मंदिरों से लेकर वहाँ के लोगों से लेकर वहाँ के जानवरों तक पर भी परिवर्तन होता है। किस प्रकार से जब लोग दशा दशाश्वमेध घाट घाट पर जाते हैं तो उस घाट का जो पत्थर होता है वह भी गंगा के स्पर्श से मुलायम हो जाता है और वहाँ के बसंत के आगमन से वहाँ के बंदरों में की आँखों में भी एक अजब सी चमक आ जाती है। और किस प्रकार से वहाँ के घाट किनारे जितने भी भिखारी बैठे रहते हैं तो उनके उनके जीवन में भी एक नया वसंत आ जाता है। तो उनका वसंत तभी माना जाता है जब उनके खाली कटोरों में लोग दक्षिणा और पैसा डालते हैं। इस प्रकार कवि ने बताया किस प्रकार से जो बनारस दे, बनारस शहर है वह अपनी स्थिरता के कारण प्रसिद्ध है कि किस प्रकार से वहाँ का जीवन बहुत ही धीमी गति से और सुकून भरा हुआ है। जहाँ आज की दुनिया में चारों तरफ़ भागम भाग है, वहीं बनारस शहर में बहुत ज़्यादा सुकून है। साथ ही साथ कवि ने बताया कि किस प्रकार से बनारस में एक तरफ़ अगर शंख है, दूसरी तरफ़ गंगा का घाट है और साथ ही साथ गंगा में खुशबू है और फूल भी है। और आगे अंत में कवि ने बताया किस प्रकार से गंगा के जल में जो साधु हैं वह अपनी एक टांग पर खड़े होकर सूर्य को अर्घ दे रहे हैं और वह अपनी दूसरी टांग से पूरी तरह से बेखबर हैं, अर्थात वो सांसारिक मोहमाया को त्याग चुके हैं। हमारी यह कविता यहीं पर समाप्त होती है। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।